हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए हिंदी का महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो 2021 बोर्ड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये है वीडियो का PART 6. अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकॉन आएगा उसे जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि अगली वीडियो हम जब भी अपलोड करें तो आप तक पहुंच सके। तो पहला प्रश्न यहाँ से होमवर्क का स्टार्ट होगा। पहला प्रश्न, उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। उसके बाद जो इसमें प्रश्न लिया गया है उसको देखेंगे। तो आइए देख लेते हैं होमवर्क प्रश्न। तो होमवर्क है, मदन के लिए क्या खाना मामूली बात था? ए ऑप्शन है मार, बी ऑप्शन है दुलार, सी ऑप्शन है प्यार, डी ऑप्शन है दुधकार। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, आप कमेंट बॉक्स में बताना है कि मार होगा कि दुलार होगा कि प्यार होगा कि दुधकार होगा। आइए देखते हैं पहला नंबर प्रश्न। ये हुआ हम लोगों का पढ़ाई। अब करते हैं यहाँ से पहला नंबर प्रश्न देखते हैं और ये वाला प्रश्न आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ये होमवर्क है आपका। तो पहला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पे, भाईचारे का दूसरा नाम क्या है? ए ऑप्शन है लोकतंत्र, बी ऑप्शन है श्रम, सी ऑप्शन है समूह, डी ऑप्शन है राजतंत्र। तो भाईचारे का दूसरा नाम क्या है? लोकतंत्र। लोकतंत्र में एक दूसरे से मिलकर रहा जाता है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। दो नंबर प्रश्न है, भारत में जाति प्रथा का प्रमुख कारण क्या है? भारत में जो जाति प्रथा का प्रमुख कारण है वो क्या है? ए ऑप्शन है गरीबी, बी ऑप्शन है अमीरी, सी ऑप्शन है बेरोजगारी, डी ऑप्शन है रोजगार। तो भारत में जाति प्रथा का प्रमुख कारण क्या है? बेरोजगारी है। बेरोजगारी के कारण ही ये सब हो रहे थे। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। तीन नंबर प्रश्न है, सेन साहब की नई मोटर कार कितने की थी? ए ऑप्शन है आठ हजार की, बी ऑप्शन है दस हजार की, सी ऑप्शन है साढ़े सात हजार की, डी ऑप्शन बारह हजार की। जो सेन साहब की नई मोटर कार थी वो कितनी हजार की थी? तो कितने हजार की थी? साढ़े सात हजार की थी। और ये भी पूछता है कि वो किस रंग की थी, तो किस रंग की थी? काली थी। किस रंग की थी? काली थी। और इसका दाम कितना था? तो साढ़े सात हजार। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, मदन के पिता का नाम क्या था? ए ऑप्शन है सेन साहब, बी ऑप्शन है मोहन, सी ऑप्शन है रामनाथ, डी ऑप्शन है गिरधरलाल। जो मदन था उसके पिता का नाम क्या था? तो मदन के पिता का नाम क्या था? गिरधरलाल था। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और जो वीडियो है उसको लाइक कर दीजिए अभी, और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। और जो बेल आइकॉन आएगा सब्सक्राइब करने के बाद उसे जरूर दबा दीजिएगा, तभी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे तब तक आप, आपके पास पहुंचेगा। अगर नहीं दबाइएगा तो नहीं पहुंच पाएगा। आइए देखते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का रचना निम्न में से क्या है? जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का रचना है वो इनमें से क्या है आपको बताना है। ए ऑप्शन है बहादुर, बी ऑप्शन है नाखून क्यों बढ़ते हैं, सी ऑप्शन है अभिनव, डी ऑप्शन है मछली। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा नाखून क्यों बढ़ते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का लिखा हुआ कौन सा है, रचना का कौन है? तो यहाँ पे नाखून क्यों बढ़ते हैं, यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है कलिंग कलिंग लिपि भारत के किस प्रदेश की लिपि है? जो कलिंग लिपि है वो भारत के किस प्रदेश यानी राज्य की लिपि है? ए ऑप्शन है Assam, B option Manipur, C option Bangla Bengal, D option है उड़ीसा। तो कलिंग लिपि भारत के किस लिपि की, भारत के किस प्रदेश का है? तो ये उड़ीसा का है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है सात नंबर, बहादुर पर चोरी का आरोप किसने लगाया था? बहादुर था उस पर चोरी का आरोप किसने लगाया था? ए ऑप्शन है लेखक, बी ऑप्शन है निर्मला, सी ऑप्शन है किशोर, डी ऑप्शन है निर्मला के रिश्तेदार। लेखक की पत्नी का नाम क्या था? निर्मला। और लेखक के बेटे का नाम क्या था? किशोर। तो बहादुर पर चोरी का इल्जाम किसने लगाया था? तो निर्मला के रिश्तेदार लगाए थे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन के क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला प्रश्न है बहादुर का स्वभाव कैसा था? ए ऑप्शन है चोर था, बी ऑप्शन है कर्मठ और ईमानदार था, सी ऑप्शन है कामचोर था, डी ऑप्शन है आलसी था। तो बहादुर कैसा स्वभाव का था? तो कर्मठ और ईमानदार था। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दूसरों की साहित्य चोरी करके लिखा गया साहित्य होता है। जो दूसरों की साहित्य को चोरी करके लिखता है वो कैसा होता है? ए ऑप्शन है उत्तम, बी ऑप्शन है मध्यम, सी ऑप्शन है अधम, डी ऑप्शन है व्यंग। तो जो दूसरे के साहित्य चोरी करके लिखता है वो कैसा साहित्य होता है? तो अधम होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था? ए ऑप्शन है बनारस, बी ऑप्शन है लखनऊ, सी ऑप्शन है इलाहाबाद, डी ऑप्शन है बक्सर। तो यहाँ पे पूछा गया पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो लखनऊ में हुआ था। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी, बी ऑप्शन लखनऊ क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, बिरजू महाराज और उनके पिता किस दरबार में नाचते थे? जो बिरजू महाराज थे और उनके पिता थे वो किस राज दरबार में नाचते थे? ए ऑप्शन है रामपुर के, बी ऑप्शन है सीतापुर के, सी ऑप्शन है लखनऊ के, डी ऑप्शन है बनारस के।
तो यहाँ पे बिरजू महाराज उनके पिता थे, वो रामपुर के दरबार में नाचते थे। तो यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बारह नंबर, अविन्यो किस देश में स्थित है? ए ऑप्शन है रूस में, बी ऑप्शन है फ्रांस में, सी ऑप्शन है जर्मनी में, डी ऑप्शन है अमेरिका में। तो अविन्यो किस देश में स्थित है? तो फ्रांस में स्थित है। ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। फिर से एक बार बोल रहे हैं, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा तभी समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आ पाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है तेरह नंबर, पिताजी किससे नाराज थे? ए ऑप्शन संतू से, बी ऑप्शन भग्गू से, सी ऑप्शन दीदी से, डी ऑप्शन नरेंद्र से। पिताजी किससे नाराज थे? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन नरेंद्र से क्या थे, नाराज थे। तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यहाँ पे चौदह नंबर, संतू किस कहानी का पात्र है? ए ऑप्शन है नागरी लिपि, बी ऑप्शन है मछली, सी ऑप्शन अविन्यो, डी ऑप्शन बहादुर। तो संतू है वो किस कहानी का पात्र है? तो मछली कहानी का पात्र है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ पे मछली पाठ कहानी का ये पात्र है संतू। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बिस्मिल्लाह खां और सहनाई के साथ कौन सा मुस्लिम पर्व जुड़ा हुआ है? ए ऑप्शन है Eid, B option Muharram, C option Bakrid, D option Chehlum. तो बिस्मिल्लाह खां और उनके सहनाई के साथ मुस्लिम का मुहर्रम पर्व जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे? ए ऑप्शन है दक्षिण Africa, B option America, C option London, D option Japan. तो वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे? तो दक्षिण अफ्रीका गए थे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए वीडियो, और पूरा वीडियो देखिए शुरू से अंत तक, तभी समझ में आएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यहाँ पे सत्रह नंबर, सिख धर्म के संस्थापक कौन है? जो सिख धर्म है उन उसके संस्थापक कौन है? ए ऑप्शन है अर्जुन देव, बी ऑप्शन है महादेव, सी ऑप्शन है गुरु नानक देव, डी ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह। जो सिख धर्म है उसके संस्थापक कौन है? तो गुरु नानक देव हैं, जो पहले सिख प्रवर्तक हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा गुरु नानक देव। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है।
भारत माता का आंचल कैसा है? ए ऑप्शन है नीला, बी ऑप्शन लाल, सी ऑप्शन गीला, डी ऑप्शन धूल भरा। तो भारत माता का आंचल कैसा है? तो धूल भरा है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आप क्वेश्चन देखते रहेंगे तभी क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला प्रश्न है, कवि दिनकर के अनुसार कौन सोने की ताज पहनकर इठला रही है? ए ऑप्शन है भारत माता, बी ऑप्शन है देश की मिट्टी, सी ऑप्शन है देश की जनता, डी ऑप्शन है देश की देवी। तो दिनकर के अनुसार कौन सोने की ताज पहनकर इठला रही है? तो देश की जो मिट्टी है वो सोने की ताज पहनकर इठला रही है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यहाँ पे, किससे महलों की नींव उखड़ जाता है? ए ऑप्शन है जनता की आह से, बी ऑप्शन बवंडर से, सी ऑप्शन भूकंप से, या डी ऑप्शन जनता की हुंकार से। तो महलों की नींव कैसे उखड़ जाता है? तो जनता की हुंकार से उखड़ जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, धूप में, बारिश में, गर्मी में कौन चौकन्ना रहता है? ए ऑप्शन है गांव के पहरेदार, बी ऑप्शन है बूढ़े अभिभावक, सी ऑप्शन है द्वार पर खड़ा बूढ़ा वृक्ष, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो धूप में, बारिश में, गर्मी में कौन चौकन्ना रहता है? तो जो द्वार पर खड़ा बूढ़ा वृक्ष है वो क्या रहता है? चौकन्ना रहता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बाईस नंबर, अक्षर ज्ञान किनकी रचना है? ए ऑप्शन है Biren, B option Agyeya, C option Sumitra, D option Anamika. तो अक्षर ज्ञान किन की रचना है? तो अनामिका क्या है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। वीडियो पसंद आई हो तो जरूर उसे लाइक करके जाइए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो बेल आइकॉन आएगा उसे जरूर प्रेस कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में।